Realme X two launch होने के बाद लोगों की मुश्किलें और ज़्यादा बढ़ गई हैं। वो लोग कंफ्यूजन में आ गए कि सर हमें realme x to purchase करना चाहिए या Redmi Note eight Pro purchase करना चाहिए, क्योंकि दोनों ही स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा कमाल के स्मार्टफोन है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो यहाँ पे दोनों स्मार्टफोन में सिमिलर आपको देखने को मिल जाती हैं। मैं आपको दोस्तों इस वीडियो में realme x to और Redmi Note eight Pro का फुल कंपेरिजन देने वाला हूँ, जिससे कि आपका माइंडसेट क्लियर हो जाएगा कि इस टाइम पर आपको कौन सा फ़ोन परचेज करना चाहिए। वैसे दोस्तों जिन लोगों को नहीं पता है realme x to के बारे में, तो हमने उस पर एक डिटेल्स में वीडियो बनाई है, आई बटन में उसका लिंक दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दे रहा हूँ, जाकर के इस वीडियो को जरूर से चेक कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को जरूर से देखें, उसके बाद उस वीडियो को देख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं shivam chauhan एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे Bastvikteck चैनल पे। जब फ्रेंड सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे इनकी डिस्प्ले से लेकर के, तो realme x to में आपको सिक्स पॉइंट फोर इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन आपको फ्रंट और बैक दोनों साइड ही देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ दोस्तों इसकी बैक की बात करूं realme x to के, तो यहाँ पे आपको बैक में चार कैमरे आपको देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें दोस्तों यहाँ पे Redmi Note eight Pro की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंच की I P S display देखने को मिल जाती है और ये डिस्प्ले आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती है। हाँ दोस्तों, इसमें आपको फ्रंट में और बैक में दोनों side Corning Gorilla Glass five की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। और इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है वो डिस्प्ले में ना दे करके बैक में फिजिकल टच वाला फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप बैक में देख पा रहे होंगे, चार कैमरे आपको बीच में देखने को मिल रहे हैं, उसी के जस्ट नीचे आपको यहाँ पे फिजिकल टच वाला फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूं यहाँ पे डिस्प्ले में, तो realme x to clear तरीके से विनर है यहाँ पे। आइए आगे देखते हैं और कौन विनर है। रैम वेरिएंट की बात करें यहाँ पे, तो realme x to आपको तीन वेरिएंट में देखने को मिलेगा, four G B, sixty four G B, six G B, one twenty eight G B storage और eight G B one twenty eight G B storage. वहीं दोस्तों बात करें यहाँ पे Redmi Note eight Pro के वेरिएंट की, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, six G B, sixty four G B और eight G B one twenty eight G B storage के साथ आते हैं। और दोस्तों अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे इन दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में, तो मैं आपको बता दूं realme x to में आपको Qualcomm का Snapdragon seven thirty G chipset आपको देखने को मिलता है, जो कि एट नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। वहीं दोस्तों बात करें Redmi Note eight Pro के प्रोसेसर की, तो यहाँ पे आपको Helio का जी नाइंटी टी प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है और ये जो कि ट्वेल्व नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। वैसे दोस्तों दोनों ही प्रोसेसर लेटेस्ट प्रोसेसर है और स्पेशली गेमिंग लवर के लिए बनाए गए हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, हमने आपको पहले भी बताया और अभी भी आपको बता रहे हैं कि जितना ज़्यादा कम नैनोमीटर होगा उतना ज़्यादा फास्ट प्रोसेसर काम करेगा, उतना ज़्यादा रिलायबल होगा, जो कि realme x to में आपको देखने को मिलता है एट नैनोमीटर का। वहीं दोस्तों जी नाइंटी टी में आपको ट्वेल्व नैनोमीटर का देखने को मिलता है, आप खुद ही देख लीजिए। और दोस्तों अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे इनकी बैटरी के बारे में, तो realme x to में जो आपको बैटरी देखने को मिल जाती है वो चार हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है और थर्टी वाट का फास्ट चार्जर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपका कंपनी का ये कहना है कि आपके फोन को एक या डेढ़ घंटे में फुल चार्ज करके देगा। वहीं दोस्तों बात करें हम लोग यहाँ पे Redmi Note eight Pro की बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, अठारह वॉट का फास्ट चार्जर आपको देखने को मिलेगा। और हाँ दोस्तों, ये जो आपका फोन चार्ज कर पाएगा वो दो या ढाई घंटे में फुल चार्ज करके दे पाएगा, और Realme x to वाला आपको सिर्फ और सिर्फ एक या डेढ़ घंटे में चार्ज करके दे पाएगा। और दोस्तों बिगेस्ट मैं आपको चीज़ और बता दूं, यहाँ पे आपको जो प्रोसेसर मिल रहा है ना वो Redmi Note eight Pro में जी नाइन्टी टी का मिल रहा है, इसीलिए ये आपकी बैटरी को ज़्यादा कंज्यूम करेगा। पैंतालीस सौ एम एच की बेशक बैटरी आपको देखने को मिल रही है, लेकिन Realme x to की जो चार हज़ार एम एच की बैटरी है वो ज़्यादा चलेगी, क्योंकि उसमें आपको स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी जी प्रोसेसर देखने को मिला है, जो कि एट नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है, तो मतलब आपकी बैटरी की कम खपत हो पाएगी। अब दोस्तों लास्ट कंपैरिजन जो रह गया वो रह गया है इसका camera. Realme X two Pro में आपको बैक में चार कैमरे देखने को मिलेंगे, चौंसठ मेगापिक्सल का, प्लस एट मेगापिक्सल का, प्लस टू मेगापिक्सल का, प्लस टू मेगापिक्सल का। और कमाल की बात यह है दोस्तों, यहाँ पे चौंसठ मेगापिक्सल का जो इसका प्राइमरी सेंसर मिल रहा है वो सोनी का I M X six eight six वाला सेंसर देखने को मिल रहा है, जो कि सोनी की तरफ से इस टाइम पर लेटेस्ट सेंसर है। वहीं दोस्तों बात करें हम लोग यहाँ पे Redmi Note eight Pro के कैमरे के बारे में, तो वही सेम आपको कैमरे देखने को मिल रहा है बैक में चार, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, प्लस एट मेगापिक्सल का, प्लस टू मेगापिक्सल का, प्लस टू मेगापिक्सल का। लेकिन यहाँ पे इसका जो प्राइमरी सेंसर है वो सैमसंग का जी डब्ल्यू वन सेंसर दिया गया है, जो कि सैमसंग की तरफ से लेटेस्ट सेंसर है। लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा कि सोनी का I M X six eight six ज़्यादा अच्छा सेंसर है। हाँ दोस्तों, बात करें हम लोग यहाँ पे इनके फ्रंट कैमरे के बारे में, तो Realme x to में आपको कैमरा देखने को मिल रहा है वो थर्टी टू मेगापिक्सल का देखने को मिल रहा है। वही Redmi Note eight Pro में जो आपको कैमरा देखने को मिल रहा है वो ट्वेंटी मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल रहा है। तो फ्रंट कैमरे में भी Realme x to winner है। प्राइस, क्योंकि प्राइस तो बहुत ज़्यादा मैटर करती है। यहाँ पे Realme x to के बेस वेरिएंट की चार जी बी चौंसठ जी वाले की जो प्राइस रखी है वो सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रखी गई है। वहीं Redmi Note eight Pro में छः जी बी और चौंसठ जी वाला उसका बेस वेरिएंट है, उसकी प्राइस रखी है वो चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रखी है, मतलब पंद्रह हज़ार रुपये में आपको देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल प्राइस के मामले में यहाँ पे Redmi Note eight Pro जीत जाता है। तो दोस्तों ओवरऑल अगर बात की जाए मेरे ओपिनियन की, तो वैसे आप लोग समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी जानना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूँगा यहाँ पे Realme x to clear तरीके से विनर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको सुपर एमुलेट स्किन मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती है। अगर आपको एक या दो हज़ार रुपये डाल करके सुपर एमुलेट स्किन देखने को मिल जाती है, काफ़ी ज़्यादा कमाल की स्किन होती है, तो आपके लिए ज़्यादा बेटर है। इसीलिए दोस्तों मैं आपको जरूर से रिकमेंड करना चाहूँगा कि अगर आप लेना चाहते हैं तो Realme x to Pro को परचेज कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इसकी जो सेल है वो फ्लिपकार्ट पर हो रही है, वहाँ से जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। चलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अभी तक बने हुआ है, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को प्रेस करें। और हाँ दोस्तों, जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं इस टाइम पर जो कन्फ्यूजन में है कि हमें realme x to खरीदना चाहिए या Redmi Note eight Pro खरीदना चाहिए। तो वो इस वीडियो को देखें और उनको क्लियर तरीके से समझ आ जाए कि हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। मैं मिलूंगा आपको नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।